आज की वीडियो Conjunctions पे है। आप जानते हैं ना, बहुत सारे Conjunctions हैं इंग्लिश में, आपके सामने पूरी लिस्ट है। इन सभी Conjunction से रिलेटेड सेंटेंसेस की आज हम प्रैक्टिस करने वाले हैं, तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होगी। और वीडियो के एंड में मैं कुछ सेंटेंसेस भी आपको दूंगा और देखता हूं आप उन सेंटेंसेस को प्रॉपरली सही conjunction के साथ में बना पाते हैं या नहीं। तो आइए शुरुआत करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं। और पहला सेंटेंस देखिए आपकी स्क्रीन पे है, इस सेंटेंस को पहले बनाते हैं। उसके आते ही सब हंसने लगे। उसके आते ही सब हंसने लगे। ध्यान से सोचिए कि यहां पर कौन सा conjunction यूज होगा। उसके आते ही यानी कि जैसे ही वो आया सब हंसने लगे। तो सेंटेंस को पकड़ना भी है कि ये किस तरह से बन सकता है। जैसे ही के लिए जो conjunction हम यूज करते हैं वो होता है as soon as. As soon as, जैसे ही वो आया, पास्ट इंडेफिनिट टेंस में ही केम, क्या हुआ फिर? सब हंसने लगे। सब हंसने लगे यानी कि सबने हंसना शुरू कर दिया। तो सबने शुरू कर दिया, सब्जेक्ट है सब, ऑल, शुरू कर दिया पास्ट इंडेफिनिट टेंस में, आया गया उठा बैठा रोया सोया, शुरू कर दिया। शुरू करना को स्टार्ट कहते हैं, उसकी सेकंड फॉर्म का यूज होगा स्टार्टेड। और आप जानते हैं कि स्टार्ट के बाद जो भी वर्ब आती है ऑब्जेक्ट में उसकी आईएनजी फॉर्म का यूज किया जाता है। यहां पर ऑब्जेक्ट में कौन सी वर्ब आ रही है? हंसना। हंसने को लाफ कहते हैं, उसकी आईएनजी फॉर्म लाफिंग। अब देखिए पूरा सेंटेंस क्या बन गया। As soon as he came, जैसे ही वो आया, ऑल स्टार्टेड लाफिंग, सबने हंसना शुरू कर दिया यानी सब हंसने लगे। अच्छा, यहां पर हम एज सुन एज की जगह पर द मोमेंट भी कह सकते हैं। जब भी किसी सेंटेंस में जैसे ही के लिए आप एज सुन एज का यूज करते हैं, उसकी जगह पे आप द मोमेंट का भी यूज कर सकते हैं। द मोमेंट ही केम, जैसे ही वो आया, all started laughing. Next sentence, चाहे वो बैठे या ना बैठे मैं तो बैठूंगा। जब भी किसी सेंटेंस में चाहे ये हो या ना हो, चाहे वो आए या ना आए, चाहे मैं जाऊं या ना जाऊं, चाहे वो मेरे घर आए या मैं उसके घर जाऊं, ये चाहे और या, ऐसा जब भी आप देखें तो तुरंत आपको ध्यान आना चाहिए वेदर और। और हमेशा याद रखिए वेदर के साथ वाला जो भी क्लॉज होगा, जैसे यहां पर है चाहे वो बैठे या ना बैठे, ये जो पूरा क्लॉज है ये हमेशा प्रेजेंट इनडेफिनेट टेंस में ही बनता है। तो इस सेंटेंस को कैसे बनाएं? वेदर ही सिट्स, चाहे वो बैठे और नॉट या नहीं, मैं तो बैठूंगा, I will sit. इसी तरह का एक और सेंटेंस, चाहे वो आए या ना आए मैं तो दिल्ली निकल जाऊंगा। वेदर ही कम्स और नॉट, चाहे वो आए या ना आए, I will leave, मैं निकल जाऊंगा, फॉर दिल्ली, दिल्ली के लिए।
अच्छा, अब आ जाते हैं नेक्स्ट सेंटेंस पे। न वो आया न मैं गया, न वो आया न मैं गया। जब भी आप ऐसा सेंटेंस देखें, न ये हुआ न वो हुआ, न उसने कहा न मैंने कहा, न वो आया न मैं गया, ऐसे सेंटेंसेस में हमेशा नाइदर नॉर का कॉम्बिनेशन यूज होता है। पहले वाले न निगेशन के केस में नाइदर, नाइदर के बाद वो आया ही केम, दूसरे वाले न के लिए यानी निगेशन के लिए नॉर, मैं गया I went, neither he came nor I went. न मैंने देखा न किसी और को देखने दिया, न मैंने देखा, नाइदर आई सॉ, न किसी और को देखने दिया, nor let anybody else see. यहां पर आप देख रहे हैं लेट का यूज हो गया एज अ मेन वर्ब। क्यों हुआ? क्योंकि जब भी किसी सेंटेंस में हम किसी दूसरे व्यक्ति को किसी काम को करने देते हैं या नहीं करने देते हैं तो ऐसे में लेट का यूज होता है। लेट की वीडियोस में बताया आपको। नेक्स्ट सेंटेंस, मैं यही तो कर रहा हूं, मैं यही तो कर रहा हूं। बोलने में तो इस सेंटेंस को ऐसे बना सकते हैं, I am doing the same thing, I am doing, मैं कर रहा हूं, द सेम थिंग, सेम चीज कर रहा हूं। लेकिन यही तो, इसके लिए conjunction यूज होता है दैट्स व्हाट, दैट्स व्हाट, यही तो मैं कर रहा हूं, I am doing, that's what I am doing. जैसे मैं कहूं मैं तुम्हें यही तो बता रहा हूं, यही तो, दैट्स व्हाट मैं तुम्हें बता रहा हूं, I am telling you, that's what I am telling you. बोलने में तो मैं ऐसे भी कह सकता हूं I am telling you the same thing, मैं आपको सेम चीज बता रहा हूं, मतलब मैं आपको यही बता रहा हूं। नेक्स्ट, भले ही वो कोई भी हो, मैं अपने सिद्धांतों से समझौता नहीं करता। भले ही वो कोई भी हो, मैं अपने सिद्धांतों से समझौता नहीं करता। भले ही के लिए हम कौन सा conjunction यूज करते हैं? Even if. Even if he is anyone, भले ही वो कोई भी हो, मैं समझौता नहीं करता, आई डोंट कॉम्प्रोमाइज। किस चीज के साथ? अपने सिद्धांतों के साथ, विद माय प्रिंसिपल्स। तो ये पूरा सेंटेंस बना, even if he is anyone I don't compromise with my principles. अच्छा, Conjunctions की वीडियो में मैंने आपको बताया था कि भले ही के लिए आप इवन इफ के साथ साथ इवन दो का भी यूज कर सकते हैं। आप कह सकते हैं even though he is anyone I don't compromise with my principles. Next sentence, उसके बारे में भले ही तुम कुछ भी कहो पर उसे मुझसे बेहतर कोई नहीं जानता। आप बनाने का ट्राई करिए इस सेंटेंस को। वीडियो को आप पॉज कर सकते हैं, सोच सकते हैं, थोड़ा सोचिए। यहां पर आ रहा है भले ही, भले ही के लिए मैंने जैसा आपको बताया इवन इफ का आप यूज कर सकते हैं। इवन इफ तुम कुछ भी कहो, यू से एनीथिंग, उसके बारे में, अबाउट हिम, पर बट कोई नहीं जानता, नोबडी नोज उसे, him मुझसे बेहतर, बेटर देन I know. तो ये पूरा सेंटेंस क्या हुआ? Even if you say anything about him but nobody knows him better than I know. अच्छा, आप यहाँ पर देख रहे हैं बेटर देन, बेटर मतलब बेहतर, देन का यूज करते हैं आप जब आप कंपैरिजन करते हैं। I know, मैं जानता हूँ, मतलब कोई भी उसे उतना अच्छे से नहीं जानता जितना मैं जानता हूँ। ये है सेंटेंस का सेंस। हाँ, अगर आपके दिमाग में एक क्वेश्चन है कि बेटर देन मी क्यों नहीं कहा, बेटर देन मी, तो ऐसा आप नहीं कहेंगे। क्यों नहीं कहेंगे? क्योंकि यहाँ पर किसी और के जानने का कंपैरिजन मेरे जानने से हो रहा है, न कि मेरे से। तो ऐसे में मैं बेटर देन मी नहीं कह सकता। ये कुछ छोटी-छोटी चीजें हैं जो समय के साथ आपको समझ में आती जाती हैं। नेक्स्ट सेंटेंस, उसने एक शब्द तक नहीं बोला। उसने एक शब्द तक नहीं बोला। अगर सेंटेंस में तक नहीं होता, उसने एक शब्द नहीं बोला, उसने नहीं बोला, ही डिडंट स्पीक, एक शब्द, अ वर्ड। लेकिन मैंने क्या कहा, एक शब्द तक, तो तक के लिए हम क्या कहते हैं, इवन। एक शब्द तक यानी even a word, he didn't speak even a word. मैंने तुम्हें पूछा तक नहीं कि तुम कैसे हो। यहाँ पर भी तक आ गया, तक के लिए हम इवन का यूज करेंगे, लेकिन इस सेंटेंस को बनाएँगे कैसे ये देख लेते हैं। मान लीजिए कि यहाँ पर तक नहीं है और ये सेंटेंस सिर्फ इतना है, मैंने तुम्हें नहीं पूछा, तो पास्ट इंडेफिनिट टेंस का सेंटेंस बना। कैसे बोलूँगा, आई डिडंट आस्क यू। अब जब मैंने कहा पूछा तक नहीं, पूछा तक, तो पूछने से तुरंत पहले, आस्क से तुरंत पहले इवन का यूज हो जाएगा। हिंदी में हम कह रहे हैं पूछा तक, पूछा के बाद तक, और इंग्लिश में आस्क से तुरंत पहले even, I didn't even ask you. अब आगे का सेंटेंस बनाते हैं कि, की के लिए आप जनरली जानते हैं दैट का यूज करते हैं। तुम कैसे हो, अगर ये कोई क्वेश्चन होता तो आप पूछते हाउ आर यू, लेकिन अगर आप इस सेंटेंस को देखें तो इस सेंटेंस में कोई क्वेश्चन नहीं पूछा गया है। मैं आपसे पूछ थोड़ी रहा हूं कुछ, मैं तो आपको बता रहा हूं कि मैंने तुम्हें पूछा तक नहीं कि तुम कैसे हो, मैं तो बता रहा हूं, मैं पूछ नहीं रहा हूं। ऐसे में आर का यूज यू से पहले नहीं बल्कि यू के बाद होगा। तो अब ये सेंटेंस क्या हो गया आपके सामने, I didn't even ask you that how you are. अभी भी ये सेंटेंस सही नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि जब भी आप कभी ऐसा देखें कि, की के लिए आप दैट कहते हैं, दैट के बाद अगर कोई भी क्लॉज आपका हो, जैसे यहाँ पर है तुम कैसे हो, और उस क्लॉज की शुरुआत किसी डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर से हो रही हो, जैसे यहाँ पर हो रही है हाउ से, तो अगर किसी भी डब्ल्यू एच फैमिली का मेंबर होता, चाहे what, where, how, when, whom, who, कोई भी हो, आप उससे तुरंत पहले दैट का यूज नहीं करते हैं, हटा देते हैं दैट को। तो यहाँ पर मैं दैट को हटा देता हूँ। I didn't even ask you how you are. क्या ये सेंटेंस अब बिल्कुल सही है? अभी भी ये सेंटेंस सही नहीं है। ऐसा क्यों?
क्योंकि देखिए ये जो बात है, मैंने तुम्हें पूछा तक नहीं, ये बीते कल की बात है, क्योंकि मैंने तुम्हें पूछा, बीते कल की बात हो रही है। ऐसे में की के बाद का जो सेंटेंस क्लॉज है वो भी पास्ट में बनेगा, प्रेजेंट में नहीं। और यहां पर मैंने आर का यूज किया है जो कि प्रेजेंट की वर्ब है, तो पास्ट में हमें यूज करना होगा। यू के साथ पास्ट में कौन सी वर्ब यूज होती है? Were. I didn't even ask you how you were. Actual में इस तरह से सेंटेंस को बनाया जाएगा। मान लीजिए इसी तरह का एक सेंटेंस ले लेता हूं। मुझे पता तक नहीं था कि वो कहां है। मुझे पता तक नहीं था कि वो कहां है। मुझे पता तक नहीं था, आई डिडंट इवन नो कि, की के लिए आप दैट का यूज नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि यहां पर आ रहा है कहां, कहां के लिए आप वेयर का यूज करेंगे, ये एक डब्ल्यू एच फैमिली का मेंबर है। अब मान लीजिए ये जो है वो कहां है, सिर्फ इतना ही होता पूरा सेंटेंस, तो कैसे बनाते आप? वेयर इज ही। लेकिन आप जान रहे हैं कि यहां पर ये क्वेश्चन नहीं है, बल्कि मैं तो बता रहा हूं कि वो कहां है, मुझे नहीं पता था। तो ऐसे में इज का यूज ही के बाद होगा, वेयर ही इज। लेकिन चूंकि ये सेंटेंस पास्ट में है, मुझे पता तक नहीं था, ऐसे में इज नहीं, क्या यूज करेंगे ही के साथ? Was. I didn't even know where he was. चलिए आगे बढ़ते हैं। हालांकि उसकी तबीयत खराब है, फिर भी मैं उसकी हिम्मत की दाद देता हूं कि वो सुबह से काम कर रहा है। अब आप देख रहे हैं ये लंबा सा सेंटेंस है। हालांकि उसकी तबीयत खराब है, फिर भी मैं उसकी हिम्मत की दाद देता हूं कि वो सुबह से काम कर रहा है। हालांकि के लिए कौन सा conjunction यूज करते हैं आप? ऑल्दो। उसकी तबीयत खराब है, ही इज अनवेल। अनवेल की जगह पे आप सिक या इल भी कह सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर भी, अब चूंकि आपने हालांकि के लिए ऑल्दो का यूज कर लिया है, तो फिर भी के लिए आपको येट का यूज करना कंपलसरी है। मैं उसकी हिम्मत की दाद देता हूं, यानी कि मैं सल्यूट करता हूं उसके करेज को। ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का सेंटेंस है, आई सल्यूट हिज करेज की दैट वो सुबह से काम कर रहा है, रहा है, रही है, रहे हैं, सुबह से, समय के साथ से का जिक्र हो गया, तो ये sentence present perfect continuous tense में, he has been working since morning. तो ये पूरा सेंटेंस, हालांकि उसकी तबीयत खराब है फिर भी मैं उसकी हिम्मत की दाद देता हूं कि वो सुबह से काम कर रहा है। Although he is unwell, yet I salute his courage that he has been working since morning. अब इस सेंटेंस में, जैसा कि मैंने आपको Conjunctions के वीडियो में बताया था, ऑल्दो की जगह पे हालांकि के लिए आप दो का यूज भी कर सकते हैं, दो का भी यही मतलब होता है। और यहां तक कि इवन इफ, भले ही, ये सेंस भी बन रहा है, भले ही उसकी तबीयत खराब है फिर भी मैं उसकी हिम्मत की दाद देता हूं कि सुबह से काम कर रहा है। तो अगर आप इवन इफ का भी यूज कर लेंगे तो गलत नहीं है, और यहां तक कि इवन दो, इवन दो का भी यही मीनिंग निकलता है। तो आप यहां पर कुल मिलाकर ऑल्दो की जगह पे दो, इवन इफ, इवन दो, तीनों में से किसी का भी यूज कर सकते हैं, सेंटेंस को बना सकते हैं। लेकिन जैसा मैंने आपको बताया, जब भी ऑल्दो का यूज करेंगे तो येट का यूज करना कंपलसरी है। लेकिन अगर आपने दो, इवन इफ, इवन दो का यूज किया है, ऐसे में आप येट का यूज तो कर ही सकते हैं, इसके अलावा आप स्टिल भी कह सकते हैं।
इवन देन भी कह सकते हैं, देन ऑल्सो भी कह सकते हैं। तो कई सारे विकल्प आपके सामने हैं, क्योंकि yet, still, even then, then also सबका एक ही मतलब निकल के आता है, फिर भी। हालांकि ऐसा नहीं है कि येट का केवल फिर भी ही मतलब है, ऐसा नहीं है। येट का एक मतलब और भी तो होता है, अभी तक। जैसे मैं आपसे कहूं, हमने अभी तक किसी को नहीं बुलाया है, हमने किसी को नहीं बुलाया है, we have not called anyone अभी तक, येट। तो येट का एक मतलब जो पिछले सेंटेंस में था फिर भी, और इस सेंटेंस में क्या निकला है, अभी तक। और आपकी नॉलेज के लिए बता दूं कि अभी तक के लिए आप एज येट भी कह सकते हैं, सो फार भी कह सकते हैं, बाय नाउ कह सकते हैं, टिल नाउ भी कह सकते हैं। और जिस तरह से मैंने बताया कि येट के भी दो मीनिंग है, उसी तरह से स्टिल के भी तो मीनिंग है। एक मतलब तो आपने देखा कि स्टिल का मतलब होता है फिर भी, लेकिन इसके साथ साथ एक मतलब और होता है अभी भी। जैसे कि मान लीजिए सेंटेंस हो, वो अभी भी बुरे दौर से गुजर रहा है। मान लीजिए यहां पर अभी भी नहीं होता, वो बुरे दौर से गुजर रहा है, he is going through a bad phase. जब मैंने कहा अभी भी, तो मैं क्या यूज कर लूंगा, still. He is still going through a bad phase. अब आ जाते हैं नेक्स्ट सेंटेंस पे। अपने दोस्तों का साथ दो, ऐसा ना हो कि जरूरत पड़ने पर वो तुम्हारा साथ ना दें। अपने दोस्तों का साथ दो, हेल्प योर फ्रेंड्स। हेल्प या सपोर्ट भी कह सकते हैं, अगर सेंस सपोर्ट का निकल रहा है तो सपोर्ट कह दीजिए। ऐसा ना हो कि, या कहीं ऐसा ना हो कि, इसके लिए कौन सा conjunction यूज करते हैं, लेस्ट। और लेस्ट के बाद जो भी सेंटेंस पार्ट आता है, जो भी क्लॉज आता है, उसमें हमेशा मॉडल वर्ब शुड का यूज किया जाता है। तो लेस्ट के बाद का क्लॉज क्या है, जरूरत पड़ने पर वो तुम्हारा साथ न दें। वो एक से ज्यादा है, they should not help you, वो आपका साथ न दें जरूरत पड़ने पर, इन नीड। तो ये पूरा सेंटेंस क्या बन गया, help your friends lest they should not help you in need. Next sentence, जब तक वो मेरे पैसे वापस नहीं करता मैं उसे नहीं छोड़ने वाला। जब तक के लिए टिल का यूज कर सकता हूं, टिल वो मेरे पैसे वापस नहीं करता, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का negative sentence, he does not return my money, मैं उसे नहीं छोड़ने वाला, I am not going to spare him. छोड़ने को यूं तो लीव कहते हैं, लेकिन मैंने आपको एक वीडियो में बताया भी था कि लीव और स्पेयर में क्या फर्क होता है। जब आप किसी को ऐसा कहते हैं कि मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, मैं उसे नहीं छोड़ने वाला, इसके लिए स्पेयर वर्ड का यूज करते हैं। अच्छा, तो ये पूरा सेंटेंस हो गया, till he does not return my money I am not going to spare him. और आपकी नॉलेज के लिए बता देता हूं, गोइंग टू की जगह पे जनरली कॉन्वर्सेशंस में गोना वर्ड का यूज कर लिया जाता है। और यहां पर आपको ध्यान रहे कि टिल की जगह पे आप टिल द टाइम भी कह सकते हैं, दोनों का एक ही मतलब निकलता है। Till the time he does not return my money I am not gonna spare him. अच्छा, अब इस सेंटेंस में थोड़ा सा एक चीज और देख लेते हैं। यहां पर आप देख रहे हैं, जब तक वो मेरे पैसे वापस नहीं करता, जब तक नहीं, जब तक नहीं के लिए मैं अनटिल का यूज कर सकता हूं। तो बाकी का क्या क्लॉज बचा, वो मेरे पैसे वापस करता, तो ये अब नेगेटिव नहीं है ना, ही रिटर्न्स माय मनी। तो जो अनटिल है टिल का नेगेटिव है। Until he returns my money, जब तक वो मेरे पैसे वापस नहीं करता, I am not going to spare him. Next sentence, मैंने ये किताब खोली ही थी कि मुझे अपना बचपन याद आ गया। जब भी आपके सामने ऐसा कोई सेंटेंस आए कि मैंने ये किया ही था कि ऐसा हो गया, मैंने आपके बारे में सोचा ही था कि आपने कॉल कर दी, मैंने उसे देखा ही था कि उसने मुझसे कुछ पूछ लिया, इस तरह के सेंटेंसेस को नो सूनर के साथ एडवांस इंग्लिश में बनाया जाता है। कैसे? मैंने ये किताब खोली ही थी, यानी कि किसी काम को किया ही था, आया था, गया था, उठा था, बैठा था, रोया था, सोया था, हंसा था, जागा था, ये तो पास्ट परफेक्ट में होता है, वहां पर हैड का यूज किया जाता है, तो यहां पर भी हैड का यूज किया जाएगा। No sooner had I open the book कि मुझे अपना बचपन याद आ गया। ऐसे में याद रहे, नो सूनर के बाद आप दूसरे क्लॉज की शुरुआत देन से करते हैं, T H A N then. ये टी एच ई एन नहीं है, ये टी एच ए एन है, जिसका यूज आप कंपैरिजन के लिए करते हैं। मुझे अपना बचपन याद आ गया, आई रिमेंबर्ड माय चाइल्डहुड। तो ये पूरा सेंटेंस क्या बना, no sooner had I open the book than I remembered my childhood. इसी तरह का एक सेंटेंस, मैंने तुम्हें कॉल की ही थी कि तुम मेरे घर पहुंच गए। No sooner had I called you than you reached my home. No sooner had I called you than you reached my home. Next sentence, वो मुझसे बात करने लगा मानो मुझे पहले से जानता हो। वो मुझसे बात करने लगा यानी उसने मुझसे बात करना शुरू कर दिया। He started talking to me. मानो, मानो के लिए कौन सा conjunction यूज होता है? एज इफ। एज इफ वो मुझे पहले से जानता हो। अब चूंकि ये बात हुई है पास्ट में, वो मुझसे बात करने लगा, ये बीते कल की बात हो रही है, इसलिए जो आगे का क्लॉज भी है वो पास्ट में ही तो बनेगा। ही न्यू मी बिफोर हैंड। तो जो ये पूरा सेंटेंस है, वो मुझसे बात करने लगा मानो मुझे पहले से जानता हो, he started talking to me as if he knew me beforehand, इस तरह से बनेगा। यहां पर आपकी नॉलेज के लिए बता दूं, अगर मैं इस सेंटेंस को ऐसे बोलता, वो मुझसे बात करने लगा जैसे कि मुझे पहले से जानता हो, जैसे कि या मानो, एक ही सेंस आ रहा है। इन दोनों के लिए एज इफ का यूज करते हैं। और ये भी बता देता हूं कि एज इफ की जगह पे आप एज दो का भी यूज कर सकते हैं। मैं इस सेंटेंस को ऐसे भी कह सकता हूं, he started talking to me as though he knew me beforehand.
चलिए नेक्स्ट सेंटेंस में मूव करते हैं। शिक्षा मेरे लिए व्यवसाय नहीं है, बल्कि आप तक पहुँचने का एक प्रयास है। शिक्षा मेरे लिए व्यवसाय नहीं है, बल्कि आप तक पहुँचने का एक प्रयास है। बल्कि बल्कि के लिए कौन सा conjunction यूज होता है? But. Education is not a business for me. Education मेरे लिए बिजनेस नहीं है, बल्कि क्या है? But an endeavour to reach you. Endeavour मतलब प्रयास, एक प्रयत्न, किस चीज का? टू रीच यू, आप तक पहुँचने का। यहां पर आप इंडिएवर की जगह पे एफर्ट भी कह सकते हैं, ट्राई भी कह सकते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस, यही तो मुझे हमेशा से नापसंद था और नियति देखिए आज मेरे पास ये करने के सिवाय कोई चारा ही नहीं है। कितना इंटरेस्टिंग सेंटेंस है, थोड़ा लंबा सा लग रहा है आपको, बनेगा बड़े आराम से। दैट्स व्हाट, यही तो मुझे हमेशा से नापसंद था, यानी मैं हमेशा से इसे डिसलाइक करता था, आई ऑलवेज डिसलाइक्ड। और नियति देखिए, एंड सी डेस्टिनी, आज मेरे पास ये करने के सिवाय कोई चारा ही नहीं है, मेरे पास कोई चॉइस नहीं है, आई हैव नो चॉइस, सिवाय किसके? सिवाय ये करने के, बट टू डू इट। सिवाय के लिए भी बट का यूज किया जाता है, Conjunctions के वीडियो में बताया मैंने आपको। बट एक ऐसा conjunction है जिसका यूज तीन अलग-अलग सेंस में होता है। एक तो सेंस होता है लेकिन, पर, परंतु का, दूसरा सेंस होता है बल्कि का, और तीसरा होता है सिवाय का। फिलहाल आज मैं प्रैक्टिस कर रहा हूं तो कॉन्सेप्ट पे नहीं जाऊंगा। नेक्स्ट सेंटेंस, उसने इस तरह मेरा स्वागत किया कि एक पल को मुझे लगा मानो मैं हीरो हूं। उसने मेरा स्वागत किया, he welcomed me, past indefinite tense में ये सेंटेंस। इस तरह यानी इस तरह से, इन सच अ वे, ये conjunction क्लॉज यूज होगा कि दैट एक पल को मुझे लगा, यानी एक पल के लिए मैंने महसूस किया, for a moment I felt, मानो मैं हीरो हूं। मानो के लिए भी थोड़ी देर पहले बताया आपको एज इफ। अच्छा, अगर आपको सिर्फ इतना कहना होता मैं हीरो हूं तो, तो आप कह देते आई एम ए हीरो, लेकिन ये सेंटेंस पास्ट में बोला जा रहा है। उसने इस तरह मेरा स्वागत किया बीते कल में, तो यहां पर एम नहीं आएगा, क्या आएगा? Was, I was a hero. तो ये पूरा सेंटेंस क्या है? He welcomed me in such a way that for a moment I felt as if I was a hero. और दूसरी बात, अगर आप में से किसी के मन में ये बात आ रही हो मुझे लगा, लगने को सीम भी तो कहते हैं, तो यहां पर आई फेल्ट, मैंने महसूस किया, मुझे लगा, इसके लिए आप ऐसे भी कह सकते हैं it seem to me, for a moment it seem to me as if I was a hero. अब आ जाते हैं नेक्स्ट सेंटेंस पे। सही पता लिखो, कहीं ऐसा ना हो कि कुरियर कहीं और चला जाए। सही पता लिखो, राइट द करेक्ट एड्रेस। कहीं ऐसा ना हो कि, इसके लिए मैंने थोड़ी देर पहले आपको क्या बताया था? लेस्ट। लेस्ट कुरियर कहीं और चला जाए, the courier should go somewhere else. मैंने आपको बताया था ना कि लेस्ट के बाद का जो भी क्लॉज होता है वहां पर शुड मॉडल वर्ब का यूज किया जाता है। अब इसी तरह का एक और सेंटेंस देखते हैं। सही पता लिखो ताकि कुरियर कहीं और न चला जाए। सही पता लिखो, राइट द करेक्ट एड्रेस, ताकि, ताकि के लिए आप कौन सा conjunction यूज करते हैं? सो दैट। कुरियर कहीं और न चला जाए, नेगेटिव है ना ये part. The courier does not go anywhere else. अब देखिए जब सेंटेंस नेगेटिव है तो मैंने कहा एनीवेयर एल्स, एनीवेयर। तो जनरली नेगेटिव सेंटेंस में आप एनीवेयर कहते हैं, सेंटेंस अगर पॉजिटिव हो तो क्या कहते हैं? समवेयर, जैसा कि आपने पिछले सेंटेंस में कहा। अब इसी तरह का एक और सेंटेंस, सही पता लिखो नहीं तो कुरियर कहीं और जा सकता है। अब यहां पर आ गया नहीं तो, सही पता लिखो, राइट द करेक्ट एड्रेस, ये तो बिल्कुल वैसे ही बोलेंगे। नहीं तो, नहीं तो या वरना, इनके लिए क्या यूज करते हैं, कौन सा conjunction यूज करते हैं? अदरवाइज। अदरवाइज कुरियर कहीं और जा सकता है, the courier may go somewhere else. सकता है, पॉसिबिलिटी की बात हो रही है इसलिए मे का यूज कर लिया। मे की जगह कुड भी कह सकता हूं, माइट भी कह सकता हूं। और यहां पर आपकी नॉलेज के लिए बता दूं कि अदरवाइज की जगह पे आप और एल्स भी कह सकते हैं। ये बात भी Conjunctions के वीडियो में हालांकि मैंने आपको बताई है। तो कुल मिलाकर आपने देखा कि आपके सामने तीन सेंटेंस आए। सही पता लिखो कहीं ऐसा ना हो कि कुरियर कहीं और चला जाए, सही पता लिखो ताकि कुरियर कहीं और ना चला जाए, सही पता लिखो नहीं तो कुरियर कहीं और जा सकता है। अगर हम देखें तो इन तीनों सेंटेंसेस को थोड़ा थोड़ा सा डिफरेंट वे में बोला गया है, लगभग बात सेम ही है, लेकिन जब हिंदी में भी हम अलग बोलते हैं तो इंग्लिश में भी तो फिर अलग ही बोलेंगे। तो जितनी अच्छी grammar आपको आती है उतना अच्छी आपकी इंग्लिश बोलने में भी हो जाती है, लिखने के साथ साथ बोलने में भी। Conjunctions की इस प्रैक्टिस एक्सरसाइज से आपने कुछ तो सीखा है, मुझे उम्मीद है। और इस तरह के और भी सेंटेंसेस आप देखिए, उनकी प्रैक्टिस करिए। इसके लिए आप जाइए मेरी वेबसाइट www.spokenenglish.guru पे, ब्लॉग पे क्लिक करिए और प्रैक्टिस एक्सरसाइजेस पे। अगर आपको ये वीडियो लेक्चर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा, कम से कम एक व्हाट्सएप या फेसबुक ग्रुप में, ये मेरी आपसे रिक्वेस्ट है। और कमेंट्स में भी बताइएगा कैसा लगा। Thank you so much for watching this video guys. फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।